आज हम लोग बात करने वाले हैं BA part 1 history honours का paper 1। Paper 1 का chapter 1 हम लोग पढ़ रहे थे। हम लोग क्या पढ़ रहे थे? प्राचीन भारत के इतिहास अध्ययन के प्रवृत्तियां, यानी प्राचीन भारत के इतिहास आखिर क्यों, आ, आ, इतिहास का अध्ययन क्यों किया गया और इस इतिहास के अध्ययन की प्रवृत्तियां क्या क्या रही। आपको पता है कि सत्रह सौ सत्तावन से पहले, सत्रह सौ सत्तावन से पहले भारत का कोई सिस्टमेटिक तरीका से यानी कि क्रमबद्ध कोई लिखित इतिहास नहीं था। भारत का इतिहास था, भारत का इतिहास था, लेकिन वो कहानियों के रूप में राजा के जो कवि होते थे उन कवियों द्वारा वो राजा के बारे में बस लिखा जाता था। ऐसे क्रमबद्ध रूप से अभी तक कोई न ढूंढा था न लिखा था। भारत के इतिहास किसी को क्रमबद्ध रूप से नहीं पता था। ऐसा नहीं कि पाषाण काल, सिंधु घाटी सभ्यता, वैदिक सभ्यता, महाजनपद, हर्यक वंश, शिशुनाग वंश, ऐसे कोई क्रमिक रूप से किसी को नहीं पता था। क्या पता था कि राजाओं द्वारा, रा-, राजा के जो कवि होते थे उनके द्वारा राजाओं का वर्णन सिर्फ मिलता था कि हाँ ये राजा ये राजा, लेकिन क्रमबद्ध नहीं मिल पाता था कि इस राजा के बाद कौन राजा आया। मान लीजिए इस राजा के बाद किसी और राजा की कहानी मिल जाए, किसी और राजा की कहानी मिल जाए, लेकिन लगातार नहीं मिल पाता था। तो बताइए पढ़ने में भी थोड़ा सा दिक्कत होगा ना। तो देखिए अंग्रेजों ने क्या किया, इसको आ, इस इतिहास को क्रमबद्ध रूप से लिखवाया। अब क्रमबद्ध रूप से लिखवाया क्या, किताब में पहले दिया हुआ था उसको क्रमबद्ध कर देना था, नहीं ढूंढना पड़ेगा ना भारत के इतिहास की इस राजा के बाद कौन है, इस राजा के बाद कौन है, इस राजा के बाद कौन है। तो देखिए इतिहास के मुख्य रूप से भारत का इतिहास है, कोई सा भी इतिहास जानने का मुख्य रूप से दो स्रोत होता है। पहला स्रोत होता है, स्रोत का मतलब क्या होता है, स्रोत मतलब समझते हैं, स्रोत का मतलब क्या होता है, ये स्रोत क्या है, मतलब देखिए उस सोर्स, स्रोत को इंग्लिश में क्या कहते हैं, सोर्स। आखिर देखिए मान लीजिए ये हमारा, अ, जो इंक आया या मार्कर आ रहा है तो इसका स्रोत क्या है, इस मार्कर का स्रोत हम बोलेंगे कि मार्कर का स्रोत क्या है। तो कहाँ से हम मार्कर लेकर आ रहे हैं, दुकान से लेकर आ रहे हैं। इस मार्कर का स्रोत क्या है, दुकान। अगर यही हम बात करें कि गंगा, अ, कहाँ से निकलती है, तो, अ, मा-, अ, माना जाता है या कहा भी जाता है ये ऐसे निक-, निकलती भी है गंगोत्री से। तो गंगा का स्रोत कहाँ है, उद्गम स्थल कहाँ माना जाता है, गंगोत्री। तो वही बात होता है स्रोत। स्रोत दो तरीका से हम जान सकते हैं इतिहास को भी। कोई भी इतिहास की अगर बात करें, इतिहास जानने का दो तरीका से जान सकते हैं। कैसे कैसे जान सकते हैं, पहला पुरातात्विक, पुरातात्विक और दूसरा, पहला पुरातात्विक, दूसरा साहित्यिक, साहित्यिक। अब देखिए कोई भी ऐसा समझिए ना कि मान लीजिए देश में कोई भी घटना हुआ, कोई भी लड़ाई झगड़ा हुआ, कोई भी क्रांति हुआ या कुछ भी हुआ, मान लीजिए कल ही कोई कहीं पर घटना हुआ, लड़ाई हुआ कल ही, तो लड़ाई के जानने का दो गो तरीका होगा। पहला तरीका कि न्यूज़पेपर द्वारा, यानी न्यूज पेपर द्वारा, यानी लिखित कहीं पर हमको मिलेगा साहित्य के रूप में, मतलब साहित्य का मतलब किताब के रूप में नहीं उसी दिन मिल जाएगा, लिखित कहीं पर न्यूज़पेपर के रूप में मिलेगा, या टीवी से सुनेंगे हम लोग, मतलब टीवी पर देखेंगे वो न्यूज। या दूसरा तरीका क्या हो सकता है कि वहां के जहां पर ये लड़ाई झगड़ा हुआ है वहां पर जाकर देखें और ये देखें कि हाँ क्या तोड़फोड़ हुआ है, तो उससे अनुमान लगा सकते हैं कि कितने लड़ाई हुआ होगा, कितने लोग हुए आए होंगे। मतलब वहां पर जाकर वहां के जो सामान है उसको टूटा फूटा देखकर और सामानों को देखकर हम अनुमान लगा सकते हैं कि यहाँ पर लड़ाई हुआ था। तो दो गो तरीका से उस लड़ाई को हम जान सकते हैं। ठीक इसी तरह से इतिहास भी दो तरीका से जान सकते हैं, एक तो पुरातात्विक और दूसरा साहित्यिक। पुरातत्व का मतलब क्या होता है? प्राचीन समय में यानी अभी से पुराने समय में लोगों द्वारा उपयोग किया गया जो भी वस्तुएं होती है उसको पुरातत्व कहते हैं। चाहे उनका घर हो, चाहे उनके द्वारा उपयोग किए गए कोई बर्तन हो, उनके द्वारा उपयोग किए गए कोई कपड़ा हो, कपड़ा तो बहुत कम ही मिल पाता है क्योंकि कपड़ा खराब हो जाता है, या उनके द्वारा लिखवाया गया अभिलेख हो, उनके द्वारा उपयोग किया गया मोहरे हो, या कुछ भी उनके द्वारा उपयोग किया गया सिक्का हो, या मिट्टी के बर्तन हो, कुछ भी आता है, ये सब पुरातात्विक स्रोत में आता है। चाहे उनके द्वारा बनवाया गया महल हो, कुछ भी आएगा, कि किस में आएगा? पुरातात्विक। अब साहित्यिक स्रोत क्या होता है? उनके रचना की, उनके द्वारा रचना किए गए जो साहित्य होते हैं, जो पुस्तकें होती है, वो साहित्यिक स्रोत में आ जाते हैं, ध्यान रखिए। तो अभी तक भारत के इतिहास क्यों अंग्रेज ढूंढवा रहे थे? क्योंकि यहाँ पर उनको शासन करना था, और शासन अच्छा तरीका से करने के लिए भारत के क्रमबद्ध इतिहास उनको जानना जरूरी था, ध्यान रखिएगा। क्रमबद्ध इतिहास क्या करना था, जानना जरूरी था। और भारत के शिक्षा प्रणाली भी नया ला रहे थे ना वो लोग, भारत के शिक्षा प्रणाली, शिक्षा प्रणाली कैसे लाइएगा? शिक्षा प्रणाली वो अपने ढंग से शिक्षा को, भारत की शिक्षा किस ढंग से बनाया है, वो अपने तरीका से भारत को शिक्षा को बनाना चाहते थे। तो बताइए, अपने ढंग से बनाना चाहते थे तो उनको इतिहास या अन्य विषयों को भी जानकारी होनी चाहिए ना, तो ये सब क्रमबद्ध रूप से होना चाहिए। तो इसीलिए भी उनको वो लोग ढूंढवा रहे थे, या अपना फायदा के लिए भी। अरे कोई उद्देश्य था उनको भारत के इतिहास ढूंढवा, अपने फायदा के लिए भी ढूंढवा रहे थे कि कहीं पर सोना का सिक्का मिल जाए, कहीं पर कुछ मिल जाए। और इनको फायदा भी हुआ, बहुत जगह पर सोना या चांदी का सिक्का भी मिला, लेकिन अंग्रेजों द्वारा ऑफिशियली वो बताया नहीं गया, कुछ ही बातें बताई गई, लेकिन अंग्रेजों द्वारा अधिकतर जगहों पर बताया नहीं जाता था। अगर किसी राजा के का खजाना मिला या महल में खजाना मिला या महल के बाहर मिला तो बताया नहीं जाता था कि हाँ खजाना मिला, डायरेक्ट कहाँ पर पहुंचा दिया जाता था, इंग्लैंड में, ध्यान रखिएगा। तो सत्रह सौ चौहत्तर में क्या हुआ था, मनुस्मृति को आंग्ला भाषा में क्या किया गया था, अनुवाद करवाया गया था। म, ये मनुस्मृति को आंग्ला भाषा में अनुवाद करवाया गया था। सत्रह सौ चौरासी में एशियाटिक रिसर्च सोसाइटी की स्थापना करवाई गई थी और अठारह सौ अड़तीस में जेम्स प्रिंसेप द्वारा। यहाँ पर ब्राह्मणी लिपि पढ़ा गया था, ध्यान रखिएगा। जेम्स प्रिंसेप द्वारा क्या पढ़ा गया था, ब्राह्मणी। और विलियम जोन्स द्वारा, ध्यान रखिएगा, विलियम, आज ये चैप्टर खत्म हो जाएगा, विलियम जोन्स द्वारा ये अनुवाद करवाया गया था और एशियाटिक रिसर्च सोसाइटी की भी स्थापना करवाई गई थी। आप कमेंट में लिखकर बताइएगा कि एशियाटिक रिसर्च सोसाइटी के हम बताए थे उद्देश्य क्या क्या था, ये आपको कमेंट में लिखकर बताना। अब आगे बढ़ते हैं, अठारह इकसठ की बात करते हैं। अब देखिए, ये देखिए, ये तो आप, ये तो लिपि पढ़ रहा था, लेकिन एक ऐसी संस्था की जरूरत पड़ी अंग्रेजों को जो बढ़िया से क्रमबद्ध रूप से भारत के इतिहास को ढूंढ सके और एक अच्छे जगह पर उसको लिख सके और क्रमबद्ध रूप से ठीक कर सके। तो एक संस्था की जरूरत पड़ी, उनको टीम चाहिए, ऐसा थोड़े कि कोई भी इतिहास ढूंढ लेगा। तो उन्होंने क्या किया, अठारह सौ इकसठ में भारतीय पुरातत्व, पुरातत्व, पुरातत्व का तो मतलब जानते ही हैं, पुरातत्व विभाग की स्थापना किया। इसका, इसका उद्देश्य था भारत के इतिहास को ढूंढना। किसने स्थापना किया? कनिंघम, ध्यान रखिएगा, कनिंघम, जनरल कनिंघम नाम था, लेकिन कनिंघम याद रखिएगा। अठारह सौ इकसठ में। अब इसके बाद रफ्तार पकड़, और महानिर्देशक भी इसी को बनाया गया। अब इसके बाद रफ्तार पकड़ लिया भारत के इतिहास को ढूंढने का। अब क्या करने लगे, जो जो भी प्राचीन समय में राजा के महल होते थे, अब महलों को ढूंढने लगे, महल, महल, राजा के महल, और ये पता लगाने लगे इस रा, किस राजा का महल है, कौन कौन से वंशावली, मतलब कौन कौन से इसमें राजा रहे हैं और उनके वंश क्या क्या था। अब देखिए, महल ढूंढे ना जिस राजा का, उस राजा के देखते कि साहित्यिक स्रोत कोई है कि नहीं है। ये तो पुरातत्व हो गया, महल क्या हो गया, पुरातत्व, राजा द्वारा उपयोग किया गया जो भी तलवार या ऐसा ऐसा कुछ महलों में मिला तो वो तो पुरातत्व हो गया। लेकिन अब साहित्य उसके ढूंढने लगे, साहित्य का मतलब ये ढूंढने लगे कि उस राजा द्वारा, उस राजा के जब राज्य कर रहा था तो कोई उनके कवि द्वारा कोई साहित्य तो रचना तो नहीं किया गया था। अगर साहित्य मिल जाता था उस राजा के बारे में तो इस साहित्य से क्या मिल जाता था, वंशावली कि इस राजा के बाद ये आया, ये रहा है, और पुरातात्विक स्रोत मिल जाता था कि हाँ ये महल है, यहाँ पर ये रहते थे। अब जब दोनों एक ही साथ मिलता था ना तो उन अंग्रेजों को कंफर्म हो जाता था कि ठीक है ये ठीक राजा है, मतलब इन, इनका ये नाम है, ऐसे पूरा कंफर्म हो जाता था और उसके बाद उसको इतिहास में नाम लिख दिया जाता था। अब हर जगह पर ढूंढने लगे, सिक्कों को ढूंढने लगे और बाकी जो मिट्टी के बर्तन, गुफाओं में जाने लगे। कहाँ पर, गुफाओं में भी जाकर ढूंढने लगे, वहां पर पाषाण काल के लोगों द्वारा बनाए गए चित्र मिलने लगे, लोगों द्वारा बनाए गए चित्र ऐसे मिलने लगे, कोई शिकार करता हुआ चित्र मिला, कोई कुछ, कोई कुछ, और वो चित्रों को देखकर ये समझने लगे हाँ पहले के लोग ऐसे जंगलों में जीवन व्यतीत करते थे, ऐसे रहते थे, ये करते थे। ये अंग्रेजों द्वारा ये सब समझा गया और वो इतिहास के किताबों में क्या किया गया, लिखा गया। अब उसको क्रमबद्ध रूप से लिख दिया गया। अब देखिए एक और बात, और जगह जगह पर जाकर टीलों की खुदाई करने लगे। किसको खुदाई करने लगे? टीला। जहां पर भी टीला दिखते थे ना, टीला मतलब ऊंचाई पर बना, मतलब जो ऊंचा होता है, मिट्टी से ढका हुआ ऊंचा जो जगह होता है, जो स्थान होता है, वही टीला होता है। तो टीला को क्या करने लगे, और टीला के भी यहाँ पर उत्खनन करवाने लगे और वहां से भी बहुत सारे नगर, आ, नगर घरों का स्रोत मिलने लगा, घर भी मिलने लगे, जिससे पता चलने लगा पहले के लोग कैसे थे। और क्रमबद्ध रूप से सब क्या करने लगे, लिखवाने लगे। इसी क्रम में आ, इसी क्रम में 1906 में इसको 1906 में इसको अस्थायी बना दिया गया, भारतीय पुरातत्व विभाग को अस्थायी बना दिया गया जॉन मार्शल के द्वारा, ध्यान रखिएगा। और 1921 में भारतीय पुरातत्व विभाग के निदेशक ये थे जॉन मार्शल, ध्यान रखिएगा। भारतीय पुरातत्व विभाग के महानिदेशक अठारह सौ इकसठ में कनिंघम, जबकि 1921 में जॉन मार्शल। कौन?
जॉन मार्शल थे, ध्यान रखिएगा कौन थे? जॉन मार्शल। और तब सॉरी अठारह सौ इकसठ में थे ये कनिंघम, और 1921 में जॉन मार्शल। और उन्नीस सौ इक्कीस में ही एक जगह जिसका नाम था हड़प्पा, हड़प्पा को खोजा गया। महानिदेशक उस समय थे जॉन मार्शल, लेकिन जो उत्खनन करवा रहे थे इन्हीं के निर्देशन में उत्खनन करवाया जा रहा था। किसके द्वारा? दयाराम साहनी। दयाराम साहनी किसके द्वारा करवाया जा रहा था? दयाराम साहनी। तो हड़प्पा सभ्यता का अगर कहा जाए कि हड़प्पा एक जगह का नाम है, ध्यान रखिएगा, हड़प्पा एक जगह का नाम है। और सबसे पहले यही, और देखिए हड़प्पा सभ्यता को सिंधु घाटी सभ्यता भी बोलते हैं, हड़प्पा सभ्यता भी बोलते हैं। तो देखिए पहले क्या था, हड़प्पा मिला और दो तीन गो स्थल मिले, तो इस स्थल का नाम रखा गया सिंधु घाटी सभ्यता, क्योंकि सिंधु नदी के आसपास वाले क्षेत्र में ये सारे जगह मिले थे। सिंधु नदी के आसपास वाले क्षेत्र में ये सारे जगह मिलते, इसीलिए इस जगह का क्या नाम रख दिया गया, सिंधु घाटी की सभ्यता। लेकिन धीरे धीरे जब बाद में आगे भी और शहर मिलने लगे, लोथल, चन्हुदड़ो, कालीबंगा, ये सब मतलब अलग क्षेत्रों में भी मिलने लगे, तो उसका नाम रख दिया गया किसके, हड़प्पा के नाम पर हड़प्पा की सभ्यता। ये देखिए इतिहास का ये नियम होता है कि अगर कोई सभ्यता बहुत दूर में विकसित हो तो उसका पहला जो स्थल खोजा गया ना, उसी के नाम पर पूरा स्थल का नाम रख दिया। तो पहला हड़प्पा खोजा गया था 1921 में, इसीलिए नाम रख दिया गया हड़प्पा की सभ्यता। उसको सिंधु घाटी सभ्यता भी बोलते हैं, सैंधव सभ्यता भी बोलते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। तो यहाँ से खोज होने लगा और अंग्रेजों ने भारत के इतिहास को क्रमबद्ध लिखवाना शुरू कर दिया। अब हम लोग पढ़ेंगे, ये चैप्टर पूरी तरह से खत्म हो गया कि कैसे कैसे आखिर इतिहास क्यों, आखिर अंग्रेजों ने क्यों भारत के इतिहास ढूंढवाया। देखिए इससे सब्जेक्टिव क्वेश्चन नहीं पूछे जाते हैं, ध्यान रखिएगा, इस चैप्टर से सब्जेक्टिव क्वेश्चन नहीं पूछे जाते हैं, इस चैप्टर से सिर्फ ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन पूछे जाते हैं, ध्यान रखिएगा। ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन तो ये चैप्टर खत्म हो गया, इसके बाद हम लोग क्या करेंगे, ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन करेंगे, उसके बाद हम लोग अगला चैप्टर पढ़ेंगे। तो हमें लगता है बहुत अच्छा समझ में आ गया होगा। अब इसमें आपको कोई भी डाउट हो, कोई भी क्वेश्चन हो, आप कमेंट में पूछ सकते हैं, हमें तो समझ में आ गया होगा। अब एक और बात समझिए, प्रीवियस ईयर बोले थे ना, देखिए ये प्रीवियस ईयर में पूछा गया है, मानव स्मृति को आंग्ल भाषा में अनुवाद किसने करवाया था, विलियम जोन्स, ये पूछा गया है, कब करवाया था, सत्रह सौ चौहत्तर में, ये भी पूछा गया है। एशियाटिक रिसर्च सोसाइटी की स्थापना किसने करवाया था, तो ये विलियम जोन्स ने करवाया था, कब करवाया था, सत्रह सौ चौरासी में, ये पूछा गया है। और जे, जेम्स प्रिंसेप, जो ब्राह्मणी लिपि को सबसे पहले पढ़ने में सफलता किसने पाई, जेम्स प्रिंसेप ने। और खरोष्टी लिपि को जेम्स प्रिंसेप ने पढ़ने में सफलता पाई, कब, अठारह सौ अड़तीस में। और ये भी पूछा जाता है कि सम्राट अशोक के अभिलेखों को किसने पढ़ा सबसे पहले, तो जेम्स प्रिंसेप ने पढ़ा। भारतीय पुरातत्व विभाग की स्थापना कब हुई, अठारह सौ इकसठ में, किसने किया, कनिंघम ने। महानिदेशक उस समय कौन था, कनिंघम। फिर उसके बाद पूछा जाता है, पूछा जाता है ना, ये सब पूछा गया है प्रीवियस ईयर में, ध्यान रखिएगा, प्रीवियस ईयर में सब ये पूछा गया है। और जॉन मार्शल 1921 में जब हड़प्पा सभ्यता का खोज हुआ तो उस समय भारतीय पुरातत्व विभाग के महानिदेशक कौन थे, जॉन मार्शल। तो हमें तो समझ में आ गया होगा। इसके बाद हम लोग ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन करेंगे और तो हमें तो समझ में आ गया होगा। इसमें कोई भी डाउट हो, कोई भी क्वेश्चन हो, आप कमेंट में पूछ सकते हैं, हमें तो समझ में आ गया होगा।